Hello friends, welcome back to my channel Superb Collection. तो कैसे हैं आप सब? तो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में बताऊंगा Amazon logistic franchise किस तरह से लेना है, इसके अंदर हमें प्रॉफिट मार्जिन कितना मिलेगा, इसके अंदर हमें कितना इन्वेस्टमेंट करना रहेगा, Amazon logistic franchise के लिए कौन-कौन सी डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड होंगे, कितनी ज़मीन की रिक्वायरमेंट होगी। साथ ही हम ये भी जानेंगे कि इसके अंदर हमें ऑनलाइन आवेदन किस तरह से करना है। और फ्रेंड्स, इसकी फ्रेंचाइजी बहुत अच्छी बात यह है कि आपको जो है कंपनी को कुछ भी फ्रेंचाइजी कॉस्ट नहीं देना है, यानी ऑलमोस्ट आपको जो है ज़ीरो इन्वेस्टमेंट के साथ शुरू करना है। तो ये पूरी चीज़ हम जानेंगे इस वीडियो में। तो इस वीडियो को जो है अंत तक देखें ताकि बात आपको पूरी समझ में आए। और मेरे चैनल को आपने अब तक मेरे सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और जो बेल आइकन है उसे आप क्लिक कर लें। तो फ्रेंड्स देखिए, अमेज़ॉन जो एक बहुत बड़ा नाम है वर्ल्ड वाइड, इन्होंने बहुत ज़्यादा नाम कमा लिया है और कंपनी जो है बहुत ग्रो हो चुकी है और ग्रो होते जा रही, फ्यूचर में और ज़्यादा ग्रो होगी। इनके जो ओनर है ये वर्ल्ड रिचेस्ट पर्सन में से एक पर्सन है। उसी के साथ में ये कंपनी ने जो है ऑल ओवर इंडिया में काफ़ी नाम कमा लिया, ऑल ओवर वर्ल्ड में टॉप फोर लार्जेस्ट कंपनी में इसका नाम आता है। और नाइनटीन नाइनटीन नाइन्टी फोर में कंपनी स्टार्ट हुई थी, लेकिन ये कंपनी बहुत बिलियन और ट्रिलियन अमाउंट्स कमा चुकी है। और ये कंपनी जो है अपनी logistic franchise all over India में प्रोवाइड कर रही है। जो भी लोग इंटरेस्टेड है इसकी आउटलेट लेने के लिए और जो इनकी फ्रेंचाइजी लेने के लिए, वो इनकी फ्रेंचाइजी ले सकते हैं। तो हमारा काम क्या होता है, तो जैसे फॉर एग्जांपल आपने एक लोकेशन में अपने फ्रेंचाइजी ली है, फॉर एन एग्जांपल मुंबई के किसी अंधेरी लोकेशन में आपने जो है फ्रेंचाइजी ली है, तो वहाँ पर जो भी शिपमेंट डिल-, आप डिलीवर होने वाले वो आपके वेयरहाउस में आएंगे, वहाँ से जो है कि आपको कस्टमर तक पहुँचाना है, या तो जो है नज़दीकी वेयरहाउस से जाके आपको लाना है व्हीकल के थ्रू और आपको जो है अपने कस्टमर तक पहुँचाना है। कुछ प्रोडक्ट जो है कि आपके वेयरहाउस में आएंगे और कुछ प्रोडक्ट आपको वहाँ से लेके आना है, तो इसलिए आपको जो है कुछ व्हीकल्स वगैरह की रिक्वायरमेंट होगी। तो जानते हैं हम सारी बात एक एक करके। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि इसके लिए हमें कितनी ज़मीन की रिक्वायरमेंट होगी। तो अगर आप जो है अमेज़ॉन लॉजिस्टिक फ्रेंचाइजी लेना चाहते हैं तो अप्रॉक्सीमेटली साढ़े तीन सौ से चार सौ स्क्वायर फीट ज़मीन के अंदर आप जो है अमेज़ॉन लॉजिस्टिक फ्रेंचाइजी ले सकते हैं। ये लोकेशन कहीं पे भी होना चाहिए, ऐसा नहीं है कि अच्छे ब-, बाज़ारी इलाके में हो या फिर भीड़ भाड़ वाले इलाके में हो, ऐसा कुछ नहीं है। नॉर्मल स्पेस पे, क्योंकि ये वेयर हाउस है, आपको कुछ सेल नहीं करना है, कुछ शोकेस नहीं करना है। वेयर हाउस में आपके माल आएगा, आपको जो है वहाँ से पहुँचाना है। लेकिन ऐसी लोकेशन हो जहाँ पर थोड़ा पार्किंग की दिक्कत ना हो, आपके ट्रक वगैरह टेम्पो वगैरह आराम से पार्क हो सके, ताकि जो इनलोड और आउटलोड करने के टाइम पे कोई प्रॉब्लम ना हो।
तो आप अगर इसकी फ्रेंचाइजी लेना चाहते हो तो सबसे पहले आपकी जो एज 18 साल से ऊपर होनी चाहिए। और फ्रेंड्स आपको बता दूं मैं, आप अगर इसकी फ्रेंचाइजी लेते हो तो आपको जो है कुछ भी इन्वेस्टमेंट नहीं करना होता है। इन्वेस्टमेंट कुछ नहीं करना होता से मुराद क्या है, आपको जो है कंपनी को कोई फ्रेंचाइजी कॉस्ट नहीं देनी है। कंपनी आपसे जो है कि कोई भी फ्रेंचाइजी कॉस्ट नहीं लेती है। आपका जो है अप्रॉक्सीमेटली पचास से साठ हज़ार रुपया इन्वेस्ट होता है। ये इन्वेस्ट जो होता है आपको जो है स्कैनर, प्रिंटर, कंप्यूटर, ये सारी चीज़ें लेनी होती है। इसके अंदर आपका जो इन्वेस्ट होता है, जैसे आप डिलीवर कर रहे हैं आउट फॉर डिलीवरी, तो आपको स्कैन मारना होता है, इसलिए आपको स्कैनर चाहिए। कंप्यूटर में आपके पास पूरा डेटा होना चाहिए, कौन सा प्रोडक्ट आपके पास कब आया है, सारी चीज़ें। प्रिंटर के द्वारा आप जो है कि बिल वगैरह रिमूव कर सको, तो इसलिए आपको जो ये सारी चीज़ों की रिक्वायरमेंट होती है। तो ज़मीन के अलावा पचास से साठ हज़ार रुपये आपको अप्रॉक्सीमेटली जो है इन्वेस्ट करने होते हैं आपको मशीनरी वगैरह, मतलब जो प्रोडक्ट्स है उस प्रोडक्ट्स के लिए। आपको कंपनी को कुछ अमाउंट नहीं देना है। फ्रेंड्स देखिए, लोग होते हैं कि कंपनी आपसे पैसा मांग रही है, अगर कोई पैसा मांग रही है तो वो हो सकता है कि वो फ्रॉड हो, तो आप किसी को कंपनी को कुछ पे नहीं करना है। अमेज़न जो अपनी logistic franchise free of cost में प्रोवाइड कर रहा है। फ्रेंड्स आपके पास जो है, बता दूं मैं आपको, आपका जो पर्सन रहेगा आपके पास जो है कम से कम चार से पाँच एक पर आदमी वर्कर्स होना चाहिए जिनके पास बाइक हो, जो है कि बाइक के ऊपर आपका सामान जो है कि आपके कस्टमर तक पहुंचा सके। उसी के अलावा आपके पास एक से दो बड़ी टेम्पो या ट्रक होनी चाहिए जिनके थ्रू आप जो है कि माल ला सको वेयरहाउस वगैरह से जाके। और जो पर्सन होता है, जो आपका जो आदमी होता है, उनको जो है कि आपको सैलरी मिलती है और आपको कंपनी जो है हर हफ्ते हर हफ्ते आपको जो है कि पेमेंट करती है। ये बहुत अच्छी बात है फ्रेंड्स, आपको जो है कि हर महीना वेट नहीं करना पैसा आने का, हर हफ्ते कंपनी आपको पे कर रही है। जितना आपने डिलीवर किया उसके बेस पे आपको जो है कंपनी पे कर रही है। ये बहुत अच्छा और बहुत अच्छा बेनिफिट है। और ये जो है एवरी डे हर दिन काम होता है इसका। संडे के दिन भी आपको डिलीवरी करनी होगी और मंडे टू संडे हर दिन ये वर्किंग होता है। तो हर दिन आपको जो है डिलीवरी करनी होगी और आपको जो है इसके लिए अच्छा खासा अमाउंट आप अर्न कर सकते हैं। वीकेंड्स पे छुट्टी वाले दिन अगर आप जो है डिलीवर कर रहे हैं तो उस टाइम पे आपको जो है ज़्यादा अमाउंट भी मिलता है फ्रेंड्स। और आपने जो भी अमाउंट इन्वेस्ट किया है, यानी जो भी आपने पचास से साठ हज़ार रुपये इन्वेस्ट किया, आप एक से दो महीने के अंदर वो अमाउंट रिकवर कर सकते हैं। ये बहुत अच्छा इन्वेस्टमेंट है। और फ्रेंड्स इतने कम इन्वेस्टमेंट है में आपको इतनी बड़ी कंपनी के साथ काम करने का मौका मिल रहा है, ये बहुत बड़ा आपके लिए एक बेनिफिट है। ये आपकी खुश, खुश नसीबी है कि आपको जो इतना अच्छा चीज़ मिल रहा है। कंपनी आपको जो है कि हर तरीके से आपको हेल्प करती है। कंपनी आपको जैसे कि मार्क आपको जो है कि ट्रेनिंग देती है, किस तरह से स्कैनिंग करना है, किस तरह से शिपमेंट को डिलीवर करना है, सारी ट्रेनिंग वगैरह आपको, आपके एम्प्लॉयज़ को सारी चीज़ों को जो है कंपनी आपको जो है ट्रेनिंग देती है।
और आपको जो है कुछ करना नहीं, आपके पास जो प्रोडक्ट्स आ रहे हैं उसको आपके पास आ रहे हैं, उसको आपको जो है डिलीवर करवाना अपने बंदों के थ्रू। और उसी के साथ में अगर हम बात करें कि हमें इसके अंदर प्रॉफिट मार्जिन कितना मिलेगा, तो प्रॉफिट मार्जिन की बात करें हम तो आप जो है कि अच्छा खासा अमाउंट अर्न कर सकते हैं। जैसे बता दूं मैं आपको, जो आपके डिलीवरी बॉय है जो बाइक्स पे डिलीवर कर रहे हैं, वही महीने का जो है प-, पच्चीस से तीस हज़ार रुपये वो कमा सकते हैं आराम से। और आप जो है महीने का आप आराम से पचास, अ, पचास साठ हज़ार से लेके एक डेढ़ लाख रुपए तक आप कमा सकते हैं। जो एग्जिस्टिंग ओनर है वो एक से दो लाख रुपए आराम से कमा रहे हैं। आप जो है नया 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 ओपन कर रहे हो तो पचास साठ हज़ार रुपये तो आप महीने में आराम से अर्न कर सकते हैं, सारे कॉस्ट निकालने के बाद। पचास से साठ हज़ार रुपये जो आपका नेट इनकम बता रहा हूँ फ्रेंड्स, मैं ग्रॉस इनकम की बात नहीं कर रहा हूँ। जो पर्सन होते हैं जो आपके यहाँ पर डिलीवर करते हैं वो एक से दो घंटे के अंदर डेढ़ सौ से दो सौ रुपये निकाल रहे हैं। एक घंटे के अंदर एक सौ से डेढ़ सौ रुपये आपके एम्प्लॉयज़ निकाल रहे हैं, तो आप तो कितना अच्छा अमाउंट अर्न कर सकते हैं। मैं बता रहा हूँ ये हकीकत है। आप जो है आपके पास काफ़ी सारे शिपमेंट्स आते हैं, ऐसा नहीं है कि एक दो शिपमेंट आपको जो है पा-, पचास सौ दो सौ शिपमेंट आ रहे हैं, काफ़ी सारे हज़ारों में आपके यहाँ पर शिपमेंट्स आते हैं हर दिन और आपको उनको डिलीवर करना होता है, जिसके लिए आपको कंपनी पे करती है। अब उसके बाद हम जान लें कि इसके अंदर हमें ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन किस तरह से करना है। तो इनकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है logistic dot Amazon dot in पे जाना है। वहाँ पर जाने के बाद आपको टॉप साइड में राइट हैंड साइड में आपको जो अप्लाई नाउ का ऑप्शन रहेगा, तो उसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद में एक फॉर्म होगा, उस फॉर्म के अंदर आपको जो है आपकी सारी डिटेल फिल करनी है, जैसे कि आपका नाम क्या है, आपकी कंपनी है ऑलरेडी कोई एग्जिस्टिंग तो उस कंपनी का नाम डालना है, कंपनी रजिस्टर्ड किस नाम से है, आपके आप कितने साल से बिजनेस कर रहे हो, या आप कौन सी फील्ड में हो, या आपके पास अगर ज़मीन वगैरह अवेलेबल है क्या, या फिर आप जो है कि क्या फ्रेंचाइजी लेना चाहते हैं। वहाँ पर एक एडिशनल मैसेज कमेंट का ऑप्शन होता है, उसके अंदर आपको जो है सारी डिटेल लिखनी होगी। आपको जो आपका मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी डालना होता है। तो और जब आप मोबाइल नंबर डाल ईमेल आईडी डालेंगे तो ईमेल आईडी वेरिफिकेशन कोड आएगा आपके ईमेल आईडी के ऊपर। आप, आप वेरीफाई के ऊपर क्लिक करेंगे तो, तो उस कोड के ऊपर आपको वहाँ पर जो है कि जाएंगे, आप मेल में जाएंगे तो वहाँ पर एक वेरिफिकेशन वाला मेल होगा, उसके वहाँ पर एक वेरीफिक वेरीफाई लिखा हुआ रहेगा ब्लू कलर में, तो उस वेरीफाई के ऊपर क्लिक करके आपको जो अपने अकाउंट को वेरीफाई कर लेना है फ्रेंड्स। और उसी के साथ में आप जो एक बार रजिस्टर्ड कर देते हैं तो कंपनी अगर आपके लोकेशन में फ्रेंचाइजी देना होगा तो कंपनी आपको जो है खुद सामने से कांटेक्ट करेगी, ठीक है फ्रेंड्स। और आपके पास जो आपका जो डिलीवरी पर्सन है उनके पास जो है बाइक और मोबाइल होना चाहिए, जिनके थ्रू जो है कि सारे वो मतलब डिलीवर्ड हो चुका तो मोबाइल के अंदर वो पंच कर सके फ्रेंड। ओके, फिर उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स ये वीडियो आपको पसंद आई है। अगर इसे पसंद आई है तो इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you very much for watching friend.